Uttar Pradesh के कई जिलों में नागरिकता कानून को लेकर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, जिसके चलते इंटरनेट पर लगी रोक की वजह से बैंकिंग सेवाओं पर सबसे ज़्यादा प्रभाव देखने को मिला है। बता दें कि कई शहरों में नकदी की कमी के चलते बैंकों को अपनी शाखाएं भी बंद करनी पड़ी हैं। इंटरनेट के बंद होने की वजह से व्यापारियों को भी काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ा। इससे खासकर उन लोगों को दिक्कत हुई जिनका कारोबार पूरी तरह से इंटरनेट से चलता है। बता दें कि जिन जिलों में प्रशासन ने इंटरनेट बंद करने का आदेश दिया है, उनमें से ज़्यादातर शहर कारोबार के मामले में सबसे महत्वपूर्ण है। सर्वाधिक असर लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, मेरठ, बहराइच, आगरा, फिरोजाबाद, अलीगढ़, गाजियाबाद और gorakhpur में देखने को मिला। कानपुर में भी दो दिन के हिंसा भरे माहौल होने की वजह से बीते तीन दिनों के अंदर थोक और फुटकर बाजार को करीब बारह सौ करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। शहर में कपड़ा, किराना, सोना चांदी, शक्कर, दलहन और खाद्य आइटमों का बड़ा थोक बाजार है। प्रतिदिन करीब इन ट्रेडों में पाँच सौ से छह सौ करोड़ से अधिक का कारोबार होता है। दूसरी ओर बनारस में भी करीब दो सौ करोड़ रुपए का व्यापार प्रभावित हुआ है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इंटरनेट बंद होने की वजह से ऑनलाइन लेन देन में पूर्वांचल की सबसे बड़ी मंडी कही जाने वाली दाल मंडी, गोला दीनानाथ, विश्वेश्वरगंज से लेकर इलेक्ट्रॉनिक मंडी, कोदई चौक, ऑटोमोबाइल सेक्टर चौक स्थित साड़ी गद्दी से लेकर सराफा कारोबार और रियल एस्टेट, पर्यटन, होटल, मोबाइल एवं D T H recharge, online food company, taxi cab सहित निजी अस्पताल आदि का कारोबार प्रभावित हुआ।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.